नमस्कार दोस्तों आपका आपको इंग जनल में स्वागत है तो आज हम बंदने जा रहे हैं अलू भर्मा सिम्ला मिर्स तो हमने यहां पर दो सिम्ला मिर्स ली थी इनकों कि हमने अच्छे से दो करके और इनके बीज निकाल दी हैं कभी-कभी यह जो बीज होते हैं के अंदर चुटे-चुटे कीड़े होते हैं जो कि हमें अपने आगों से दिखाए देते नहीं है तो इसलिए हमने उसको अच्छे आपने प्यास लिए है और यह हमने लेसन की दो प्रोस का पेस्ट बना लिया है यह आपने मसाले में हल्दी पाउड़नर, धन्य पाउडर, लाल मिर्ट पाउडर, राई, जीरा और नमत लिया है तो हम सबसे पहले पीजो मिर्च और प्यास नमें काटके रखी थी तो हमें डालेंगे अगर आप चाहें तो लेसन का पेस्ट भी डाल सकते हैं लेकिन हम अब भी लेसन का पेस्ट नहीं डाल वे है आवज में मसाले डालेंगे वे चमच थन्य पाउडर अधा चमच डाल मिर्च पाउडर, एक चमच नमक नमक आपने टीस्ट केंस वाड़न रख से तोड़ी सी तरदी ताम स्कॉचित मिक्स करेंगे यह जो पूरा जो मिक्सचर है हम पूरा अलू का जो मिक्सचर है वो हम यह जो काटी हुई संदा मिट्रे हैं इंके अंगर बहर देंगे तो हम नहीं यह सेमना में अलू भटके रड़ी कर लिया है अब हम एक कड़ाई लेंगे कड़ाई को मिनियम फ्रेम में जरम करेंगे और हम इसमें चार चम्मस तीर दालेंगे जरम उने तक रेट करेंगे तो यह जो वाइल है वो गरम हो चुका है अब हम इसमें एक चम्मत राइड आवेंगे एक तब नंब्रेटर डालेंगे तो रेजन का पेस्ट रहें और इसमें बालेंगे इसको अच्छे से जों लेंगे ताकि इसकी तो स्मेल है वदूर हो जोओं जोओरल राइड नियुक्त, राइड वा यूद्र अपी लेंगे जो आवे बालेंगे तो लेंगे तो मुझक के एक ने एक उन रिजएगे। 我喜歡 कि रेंगे कि अप्रूड़ की, उ cuma कि युर्म लुप रेंगे उ्यर्म को कम रुप रेंगी जैकि, व मीदम लुप रेंगे और जब यह एक लब से पक जाए तो फिर हम इसको चम्मत की ठाटा से प्लेट तो बर्मा सिम्ना मेज की सब्ची रेडी हो चुकी है हमने इसको 5-10 मिनिट के अंतर पे पलेट पलेट करके और अच्छे से पका लिया है तो यह रेडी हो चुकी है अगर आपको यह वीडियो पस तो अगया नियुका की अगया में रीटी हमने ऐम इंप साहिता अगा तो हमने यह जो में कर दो क्या डो श्रॉक्त करके और में तो अब से पहले है एन चार्ये दाथे कड़ाय लेंगे अे करम ठाम से मिडियां फे ड्लेइ खुड़ देले नहीड दाया तरीजेज़ एक यरोको मिली त्लेड है वो ऐाय-गआ तो कि म One Man